हेलो स्टूडेंट्स, स्वागत है आपका Vedic Maths के सक्सेसफुल कंप्लीशन के बाद जो 21 डेज का प्रोग्राम था, ये हमारा आज फर्स्ट सेशन है, Thursday सेशन। एवरी Thursday हम math trick का एक वीडियो लेके आएंगे और एवरी Thursday हम साथ में एक क्विज का भी वीडियो लेके आएंगे आपके लिए। आज के इस वीडियो में जो Vedic Maths के 21 डेज का जो टेस्ट का सरप्राइज विनर है, ऐसे तीन सरप्राइज विनर हम वीडियो के एंड में डिक्लेयर करेंगे जो हमने लकी ड्रॉ से चुने हैं। ठीक है, तो आइए आज की ट्रिक सीखने की स्टार्ट करते हैं। Do you want to multiply 441 with 301 in just one line and that too in 3 seconds? Really you want to do this? तो आज के वीडियो में हम सीखने वाले हैं multiplication of all the numbers ending with 1। तो पहला मल्टीप्लिकेशन लेते हैं 31 इंटू 21। तो मैं अभी समझा नहीं रहा हूं, मैं आपको दिखाता हूं कि फास्ट आंसर क्या आएगा। 6 5 1। एक और एग्जांपल लेता हूं, मुझे मल्टीप्लाई करना है 21 इंटू 71, तो बिना कैलकुलेशन किए ये मेरा आंसर आ गया 1491। आपको भी ये ट्रिक सीखना है, एंड तक बने रहेगा। ट्रिपल डिजिट, तीन तीन डिजिट के मल्टीप्लिकेशन भी आप खुद ऐसे फास्ट में कर पाएंगे। तो वापस पीछे लेके जाता हूं आपको। ये अगर मल्टीप्लाई करना है 31 इंटू 21, 31 इंटू 21, तो क्या करेंगे, तीन सेक्शन बना देंगे। पहले ये 1 इंटू 1 कर देंगे, 1 लिख दिया, 3 इंटू 2 करके 6 लिख दिया और 3 प्लस 2 करके 5 लिख दिया। That's it, that's my answer 651। बड़े डिजिट में और मजा आएगा। आइए सेवन, uh, twenty one into seventy one, तो क्या करेंगे, 21 इंटू 71, तीन सेक्शंस बना दिए, 1 इंटू 1, 1 यहां लिखा, ये तो हमेशा लास्ट वाला तो 1 ही आएगा। 2 इंटू 7 14 लिख दिया और 2 प्लस 7 9 लिख दिया। That's the answer 1491, multiplication of 21 into 71. Is that so simple? Yes, it is. 71 into 61, तो तीन सेक्शन बना देते हैं। 7 6 आर 42, 7 प्लस 6 13 और 1। तो फ्रेंड्स यहाँ पे कैरी ओवर करना पड़ेगा। ये जो 13 है दो डिजिट है, तो इधर मैं ये जो 1 है उसको कैरी ओवर करके मैं इसमें ऐड कर दूंगा, तो इसका फाइनल आंसर आएगा 4331। 71 into 61, the final answer is 4331. कुछ और एग्जाम्पल्स, 41 into 51, तो अभी तीन सेक्शन बना देते हैं। 4 5 are 20, 4 plus 5 9, 1 1 are 1, that's it, that's the answer 2091. चलिए कुछ और एग्जाम्पल। अब देखिए एक तीन डिजिट का है, एक दो डिजिट का है, हमारे मेथड में कोई फर्क नहीं पड़ने वाला है। ओके, सो तीन सेक्शन बना दिया। 11 इंटू 8, लास्ट के 1 1 को छोड़ देना है। 11 इंटू 8 किया तो 88 आ गया। 11 प्लस 8 किया तो 19 आ गया और 1 इंटू 1 किया तो 1 आ गया। अब यहाँ पे दो डिजिट है, हमें सिर्फ सिंगल डिजिट चाहिए, तो जो टेंथ प्लेस में है उसको हम 88 में ऐड कर देंगे। तो 1 9 1 को मैं उधर ऐड करके लिख दूं अगर, तो आंसर आ गया मेरा 8991, which is triple one into eighty one.
121 इंटू 71, तो अगेन तीन सेक्शन बना देते हैं। 12 sevens are 84, 12 plus 7 is 19 और फिर 1, 1 9, ये 1 को यहाँ पे ऐड कर दें तो 84 plus 1 is 85, 8591 is multiplication of 121 into 71। ये ले रहे हैं हम 141 इंटू 31, तो तीन सेक्शंस बना दें। 14 threes are 42, 1 ones are 1, 14 plus 3 17, so 7 1 and 4 3। धीरे धीरे आप जैसे जैसे, अ, प्रैक्टिस ज़्यादा करते हो, आप बिना लिखे डायरेक्टली भी कैलकुलेट कर सकते हो। तो 15 6 आर 90, 15 plus 6 is 21 and 1 1 are 1। तो 1 लिखा 1 लिखा, 2 को कैरी ओवर कर दिया, so 9211 is the answer of multiplication. 141 into 61, 14 6 are 84, 14 plus 6 is 20, 1 1 are 1। ये 2 को मैं इधर ऐड कर दूं और सीधा लिख दूं तो 8601 is the multiplication of 141 into 61, है ना, एकदम सिंपल। अब देखो तीन डिजिट के वैल्यूज ले रहे हैं, ओके, लॉजिक हमारा वही रहने वाला है। तो 11 इंटू 12 करूंगा मैं, यहाँ के दो डिजिट और यहाँ के दो डिजिट। 11 इंटू 12 अगर ओरली करना है तो 11 इंटू 12 का भी अपना वीडियो है, 11 से मल्टीप्लाई करना है तो कैसे, तो 11 इंटू 12 उसी मेथड से आप करोगे तो 132 आता है। 11 प्लस 12 करेंगे तो 23 आता है और 1 1 ज़ा 1। ये 2 को मैं यहाँ पे अगर ऐड कर दूं तो 13431 इज द आंसर, है ना। इतनी बड़ी वैल्यू को इतनी आसानी से हम कैलकुलेट कर सकते हैं। 131 इंटू 121, तो अगेन वही लॉजिक, 13 इंटू 12 156 होता है, 13 प्लस 12 करेंगे तो 25 होता है और 1। अब ये 2 को मैं यहाँ पे अगर ऐड कर दूं तो 15851। 13 इंटू 12 156 करने के भी बहुत सारे रास्ते हैं। आप पहले 13 इंटू 10 कर दीजिए, 130 होगा, और फिर 13 इंटू 2 कर दीजिए, 26 होगा, 130 प्लस 26 156 आ जाएगा। ओके, चलिए थोड़ा बड़ा वैल्यू लेते हैं, 241 इंटू 201। अब 24 इंटू 20 480 आप आसानी से लिख सकते हो, 24 टू आर 48 और फिर एक जीरो लिख दिया। 24 में 20 ऐड कर दो आप, 44 हो गया और 1 1 ज़ा 1। ये 4 हम यहाँ पे कैरी ओवर कर देंगे, सो 484 and then again 41 is the answer of 241 into 201।
तो काफी आसानी से हम 3 डिजिट Multiplication भी कर रहे हैं। 441 into 301, अगेन 44 into 30 करेंगे, 44 into 30 हो जाता है 1320, 44 प्लस 30 हो जाता है 74, 1 वंस आर 1। ये 7 को कैरी ओवर करेंगे, सो 1327 एंड 41। तो इस वीडियो में हमने सीखा all multiplication of numbers which are ending with 1। अभी ये कुछ लिस्ट है of email IDs who give at least, हमने टोटल 20 टेस्ट लिए थे, एक दिन हमने छुट्टी दिया था तो 20 टेस्ट लिए थे, और ये कुछ ईमेल आईडीज हैं अप्रॉक्स 23, uh, फ्रेंड्स एंड स्टूडेंट्स का है जिन्होंने कम से कम 19 एग्जाम दी है, 19 या 19 से ज्यादा, मैंने 19 या 20 एग्जाम दी है। तो ये 23 लोग हैं जिन्होंने 19 या 20 एग्जाम दी है, और इसमें से 3 लकी विनर्स। ओके, हमने रैंडमली नंबर्स लिए हैं, इसमें कोई पार्शियलिटी नहीं की है। चिट्ठी डाला था, मेरी बच्ची ने चिट्ठी उठाया, उठाया और तो 3 जो नंबर्स आए हैं सरप्राइज लकी ड्रॉ विनर्स, उनके नाम यहाँ पे है, 3 लकी ड्रॉ विनर्स। तो उनकी ये ईमेल आईडी है, नाम हमें पता नहीं है, उनके नंबर्स हैं हमारे पास, so we will directly contact them and give the surprise gift. Congratulations to all of you for winning this and for making sure कि आपने सारे एग्जाम्स दिए। मार्क्स को हमने ज़्यादा क्राइटेरिया नहीं रखा है, हमने कंसिस्टेंसी को क्राइटेरिया रखा कि जिन्होंने सारी एग्जाम्स दी थी। वैसे more than, uh, 376 people gave exams, uh, तो बहुत ही अच्छा लगा। टोटल एग्जाम्स, uh, 376 लोगों ने दिया है और अभी भी हमारा जो वीडियोस है वो काफ़ी लोग देख रहे हैं और अप्रिशिएट कर रहे हैं। So thank you very much, looking forward to see you again today with a math quiz. Thank you. हर Thursday को हम ऐसे एक वीडियो लेके आएंगे with one math trick. Stay home, stay safe. Thank you, bye bye.